एक English officer जो डिस्टिंग जगहा पर सवर कर रहा था वहाँ की local language सिखने के लिए उसे एक लटकी दी जाती है जो उसके साथ intimate होगी और उसे language सिखाएगी प्रॉलम दब आई जब उसे उससे प्यार हो गया Hello friends, आज मैं आपको The Sleeping Dictionary यह Hollywood romantic movie explain करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है हमारी story स्टार्ट होती है 1936 में उस वक्त इंगलंड पर बहुत सारे देशों पर राज था अगर किसी को भी government job करना था तो उनकी education के के लिए उन्हें remote सी country में भीज दिया जाता था यहां पर वो सर्व करते थे जो वापस आते तब उन्हें यह job दे दी चाती है वैसा है हमारा main character जिसका नाम है जॉन इस सर्व करने के लिए सेवाग नाम की country में आया यह country उतनी डेवलब नहीं थी यहां के बहुत सारे लोग हेंडरी उसे पुछता है कि तुम्हारे पास इतने सारे option थे तुम यही क्यों आये जॉन ने कहा कि मेरे फादर ने यही सर्व किया था इन लोगों को education देना चाहते थे अपने फादर की vision वो खुद complete करना चाहता है हेंडरी उसे कहता है कि success हो नहीं पाएगा यहां के लोग लोग बहुत ही अलग है इनने education देकर कोई भी फाइदा नहीं क्या लोकल लोगों के tribe के head से मिलने के लिए फिर उसे लेकर गया हेंडरी जॉन से कहता है कि जो भी कहेंगे यह तुम्हें सब कुछ करना पड़ेगा वहाँ पर जाने पर उसे drink देते जॉन ड्रिंग नहीं करत थी उन्होंने बहुत सारा drink किया और इसके बास सलीमा अपने friends के साथ नाच रही थी सब लोग फिर request करते जॉन भी उन्हें कुछ perform करकर दिखाया वह एक boring सी poem सुनाता है जो लोगों को पसंद नहीं आए फिर उसे pick up करने के लिए जो आदमी आया था उसे के साथ उसने dance किय सब लोग इस पर बहुत असे है उस आदमी का नाम में बदंस आया है अगली सुबा जॉन ने जो भी किया इसे हो बहुत ही embarrassed था आज हेंडरी अपने साथ सलीमा को लेकर आया था उसे कहता है कि ये तुमारी wife की तरह सारे काम करेगी जॉन को कुछ भी समझ नहीं आता तो उस जॉन को यह सब बहुत ही गलत लगता है वो सलीमा को जानता नहीं वो यह सब नहीं कर सकता हेंडरी ने कहा हम सलीमा को फोर्स नहीं करें उसने भी तुमें चुना है हेंडरी अब जॉन को फोर्स करने लग गया था तो जॉन मान गया पर वो गहता है कि मैं उसके साथ intimate नहीं होंगा हिंडी को इस पर गुस्सा आगया और वहां से चला जाता है जौन ने जो भी कहा इस वज़े से सलीमा को भी उस पर गुस्सा आगया इनकी एरिया के बॉर्डर में कुछ चैनीज लोग घुस कर आये थे और इनकी उनके साथ फाइट हुई है लोकल लोगों ने चैनीज लोग को तो मार डाला पर अब और थे कि उन चैनीज लोग के सर तोड़ कर ले आया जाए जाए जौन ने काम बिलंसाई को देता है और बिलंसाई ने मंकी के हेड लाये थे जौन ने पहचान भी नहीं पाया तो सब लोग उस पर बहुत अस्त है जौन यहाँ न्यू है और उसे कोई निकल गे शेव जौन को समझाता है कि अगर सलीमा घर पर चली के तो लोग समझेंगे कि वह बहुत ही अगली है उसका मजा गोडाएंगे जौन भी फिर सलीमा के पीछे बीचे गया वो कहता है हमारी कंट्री में ऐसा होता नहीं मैं इसे किसी के साथ इंडिमेट नहीं हो सकत उसे सौरी कहता है और फिर से लैंग में सिगना ट्राय करना चाहता है सलीमा भी मान की नेक सिन में हम देखते हैं कि जौन कुछ काम के लिए हेंरी के घर पर आया हुआ था यही पर उसकी वाइव एजी से मिलता है एजी उसे बुछती है तुमारी स्लीपिंग डिशनरी कैसी है सलीमा के प्रोफेशन को स्लीपिंग डिशनरी कहा जाता है एजी को इसके बारे में पता था तो उसे कुछ भी जादा फरक नहीं पड़ता यहां की ट्रेडिशन है तो उसने उसे एकसेप्ट कर लिया था रात में जौन और सलीमा एक ही रूम में अलग-अलग बेड़ पर सलीमा कहती है पाकिस सब लोगों से तुम बहुत अलग हो अगली दिन फिर से लोकल लोगों से मिलने के लिए जौन गया हुआ था वो अभी भी उसके कोई भी बात मान नी रहे वो कुछ बच्चों को बढ़ा रहा था और बैलेंसाय को इसमें कोई भी पॉइंट नजर नही सकते हो तो उसके चैंपियन हो बैलेंसाय कहता है कि हाँ तो जौन उसके साथ अब कॉम्पिटिशन करना चाता था सारे लोग इसके लिए बहुत ही एकसाइटेड हो गये यह दोनों पानी में गये थोड़े टाइम बात बैलेंसाय उपर आ गया और जौन अभी भी पानी के नीचे ही था वो लासली बाहर आया तो एक गेम जीच चुका था पर उसके पास ओक्सीजन सिलेंडर है यहाँ के लोगों को ओक्सीजन सिलेंडर के बारे में कुछ भी पता नहीं तो सब लोग उसे डर जाते जौन ने बेलैंसाई कहार आया तो उसके सारी बाते मानने लग आज राज सलीवा जॉन को चिल्डेन के भूग से पढ़ा रही थी जो लोरी सलीवा गाया रही थी जॉन के फादर जब वो छोटा था तो यही उसे सुनाया करते थे सलीवा कहती है कि मेरे फादर भी यही मुझे सुनाते थे वो जब 4 साल की थी तभी उनकी डेथ हो गई थी यही लाइंगवे सिखते सिखते है उसे हाथ, नेक, इन सारे body organs के बारे में सिखा रही थी एक दूसरे को टच करने लग गए और फिर intimate हो जाते है इसके बाद यह बार बार intimate होने लग गए एक रात intimate होने के बाद सलीमा यहाँ से जा रही थी जॉन कहता है, मेरे बेट पर ही सो जाओ सलीमा उसे कहती है, कि हमारे tradition है दो लोग पास रात तक एक साथ उठें तो उन दोनों की engagement हो जाती है तो मेरे साथ engagement नहीं जाते है अगली रात हेंडरी ने जॉन को अपनी घरबर बुलाया था हेंडरी के बेटी अपना education कंप्लीट करकर इंगलंड से वापस आई थी यह सब एक साथ dinner कर रहे थे हेंडरी के बेटी का नाम है सिसिल सिसिल इंगलंड में यही के लोकल लोकों पर रिशर्च कर रही थी वो बातों-बातों में कहती है यहाँ बर बहुत ही अजीब से tradition हुआ करते थे कोई न्यू आविसर आ है तो लाइंवेश सिखने के लिए उसे एक लटकी दी जाती थी सिसिल को पता नहीं था कि आज भी यही tradition चल रही है सिसिल वंडर करती है कि उन दोनों में यह कोई भी फिलिंग्स डेवलप होगी हेंडरी को लगता है कि इस तरीके से कोई भी फिलिंग्स डेवलप होना गलत होगा क्योंकि यह सिर्फ एक tradition है जान कहता है कि उन दोनों में फिलिंग्स डेवलप हो सकती है जैसे उसे सलीमा के लिए हो रही थी हेंडरी को ये बात बहुत ही गलत लगती है जॉन घर पर आया और सलीमा को गले लगा लेता है अगली दिन जॉन और सिसिल एक साथ थे सिसिल को सारे लोगों के बारे में और भी जानना था वो रिसर्च कर रही थी तो इसी रिसर्च के लिए जॉन उसे सारी जगा दिखा रहा था वो सब लोगों की फोटो भी ले रही थी वो सलीमा के सामने आई वो उसकी फोटो ले सलीमा को अच्छा नहीं लगता वो जॉन से कहती है कि इसे मना करो पर जॉन कुछ भी बोल नहीं पाया अचानक से रिवर के पास फ्लोट होते हुए कुछ लोग आए एक डेंजरेस बिमारी की वज़े से उनकी डेथ हो गई थी यह एक्च्छल में हो क्या रहा है तो इसकी इन्वेस्टिकेशन करने के लिए जॉन अपने साथ कुछ लोग को लेकर चला जाता है उसके साथ बोलंस आए और सलीमा भी थी जाने से पहले एज़ी उसके पास आई वो कहती है मेरी बेटी बहुत ही एजुकेटर है वो यह बहुत ही अच्छी लड़की है और तुम उसके साथ खुश रहोगे तुम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए जॉन को यह बहुत ही अजीब लगा वो कुछ रिस्पॉंस दे नहीं रहा था तो आज़ी कहती है यह जल दिजए इसके लिए हा कहतो वन्ना तुम्हारे हाद से हो चली जाएगी जॉन ने रात में सलीमा से बात की उसे बुशता है मुझसे पहले कि मेरे जैसे और भी ऑफिसर्स थे सलीमा कहती कि हाँ जॉन ने जिस तरीके से सिसिल के सामने उसे प्रोटेक्ट नहीं किया इस वज़े से सलीमा उस पर बहुत ही गुशा थी उससे कहती है तुम भी बाकियों की तरह ही हो जॉन उसे पुशता है क्या मेरे साथ कुछ अलग नहीं था क्या हमारी रिलेशनशिप कुछ भी अलग नहीं सलीमा कहती कि नहीं मैं सिर्फ तुमारे साथ इंटिमेट होती हूँ जॉन समझ गया कि उस पर वो गुशा है अगले दिन ये सब उस बिमारी को इन्वेस्टिकेशन करने के लिए जगा पर पहुचे यहाँ पर और और भी लोगों की बिमार पढ़कर डेथ हुई थी जॉन कुछ भी समझ नहीं पाता कि इस सब के पीछे का रिसन क्या है तो भी एक आदमी ने उस पर हमला कर दिया बिलोंसाय ने उसे सलीमा भी बिमार पढ़ चुकी थी जॉन ने इस पर सोजा तो रियलाइस करता है कि सलीमा ने राइस खाया था जो लोग माइनिंग कर रहे थे उन्होंने आदिवासी लोगों को राइस दिया अगर सब लोग मर जाएंगे तो उनकी माइनिंग के बारे में किसी को भी पता नहीं चलेगा यही राइस सलीमा ने भी खाया था पर इस लोग पोईजन है तो उसे कुछ भी नहीं होगा पर जो लोग हमेशा से इसे खाते आ रहे है उनकी डेथ हो जाती है अब यहाँ के जो लोकल लोग थे यह बहुत ही डेंजरस है अगर उन्हें इसके किसलीमा बिमार थी तो उसके लिए बहुत ही वरिट था उसके बिना जीर नहीं सकता उससे इसा बात कह देता है उसके अगर सकूंछ बी अल नहीं करेilla यह बहुत ही हाइड होग जौन कहता है कि ऑसा कुछ भी नहीं है लोग हमें समझ लेंगे जॉन ने सलीमा के बारे में जब हेंडी से बात कि तो हेंडी उस पर बहुत ही गुसा हो गया था तो गैता है ऐसा कुछ भी अलावड नहीं यह हमारी गवर्मेंट को डिस्रिस्पेक्ट होगी जॉन सलीमा को जाने नहीं दे सकता इसा बात एजी ने सुने एजी ने उसे कहा कि सलीमा तुम्हारी पास थी अब तुम आगे बढ़ो हेंडी उसे एक ओफर देता है कहता है तुम अब फिर से इंगलंड जाओगे वाबर शादी करोगे और फिर अगर तुमें लगा तुम फिर से वाबस आ सकते हो पर अगर तुमने ओफर नहीं लिए तो उन मायनर्स को मारने के लिए मैं हमेशा के लिए तुमें जेल में डाल दूँगा इसे के पैललल में सलीमा को भी ब्लैक मेल किया जाता है अगर उसने जॉन को जाने नहीं दिया तो बोलंसाय को लोग मार डालेंगे बोलंसाय के फादर सलीमा को रिक्वेस्ट करते है सलीमा मानती नहीं तो उसे केज में डाल दिया गया था जॉन भागते बागते उसके पास आया सलीमा उससे गहती है मैंने तुमसे कहा था ये सब पॉसिबल नहीं हेंडरी सलीमा और जॉन को लास चांस देता है अगर वो बाने नहीं तो इन दोनों को जेल में डाल दिया जाएगा सलीमा जॉन को जेल में नहीं देखना जाती तो कहती है कि अब मैं इसे कभी भी नहीं मिलूँगी सलीमा ने भी जॉन को जाने के लिए कहा इसके बाद हम देखते हैं कि डारेकली एक साल बीच चुका था जॉन की सिसिल के साथ शादी हो चुकी है इनकी वेडिंग नाइट पर सिसिल जॉन से भूशती है या तुम्हारी कोई स्लिपिंग ब्यूटी थी जॉन उसे सच कहता है पर सिसिल को इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता जॉन ने उसे खुद प्रपोस किया था अब एक साल हो चुका था तो जॉन ने फिर्जे डिसाइड किया क्यों उसी जगा पर जाएगा वहाँ अने बर इने वेलकम किया जाता है अब वहाँ के सारे बच्चों को जॉन पढ़ाने वाला था सब लोग जॉन को वेलकम करते हैं रात में इने मूवी दिखाय जाती है पर इन सब लोगों में जॉन सिफ सलीमा को धून रहा था ये बात सिसिल ने नोटिस किये वो जॉन के साथ रात में इंटिमेट होना चाहती थी पर इस थॉट को शेक नहीं कर पाती उससे कहती है मुझे तुमारे और सलीमा के बारे में सब कुछ पता है उसके अब शादी हो चुकी है उसे एक बेटा है वो अपनी लाइफ में खुश है सिसिल भी चाहती थी जॉन उसके साथ खुश रहे जॉन उसे अशूर करता है कि उसके साथ खुश है अगली दिन जॉन अपने ओल्ड घर को देखने के लिए गया वहाँ पर एक और ओफिसर है उसकी और कोई स्लीपिंग डिशनरी इस ओफिसर का नाम था नेविल जॉन ने नोटिस किया कि नेविल ने अपने स्लीपिंग डिशनरी को बहुत मारा है जॉन को इस बात पर बहुत गुशा है उसे नेविल को धमकी दी कि अगर तुमने फेसे उसके साथ ऐसा किया उसे मारा तो राद में तुम्हारा प्राइवेट पार्ट काट देगी सिसिल और जॉन जब से यहाँ है तो एजी उनका उब्जर्वेशन कर रही थी उसे लगता है कि सिसिल और जॉन की बीच में उनकी रिलेशनशिप उतनी अच्छी नहीं यह सब वो जब बात कर रही थी तभी जॉन ने यह सब सुन लिया वो अंदर आकर सिसिल को किस कर लेता है उसने एजी को जाने के लिए कहा एक दिन जॉन जब रिवर के बास था तो उसने सलीमा उसके बेटे को देखा सलीमा का बेटा वाइट है इसका मतलब है वो उसका ही बेटा है उसे बहुत ही शौक लगा और वो सलीमा से मिलना चाता था अपने शेफ से बात करता है क्या हमारी मीटिंग अरेंच करवाओ शेफ ने औरेड़ी सलीमा से बात की थी वह सलीमा जॉन से कुछ भी बात नहीं करना चाहती है एक जगा अबर जूट बोलकर सलीमा को बुलवाय जाता है जॉन सलीमा से कहता है कि वो मेरा बेटा है मुझे उसे मिलना चाहिए सलीमा कहती है अगर लोगों ने हमें एक साथ देख लिया तो हमें मार डालेंगे जौन कहता कि प्लीज मुझे थोड़े टाइम मिलने दो वो अपने बेटे से मिला उसके फादर उसे जो लोरी सुनाते थे यही लोरी अपने बेटे को उसने सुनाई अगली दिन अपने बेटे के लिए वो एक टॉय बना रहा था इस बात को लेकर उसने जौन को कन्फरंट किया तो उससे सब को समझ में आ गया ऐजी कहती है मेरे हस्बंड हेंडरी की बेएक स्लीविंग डिशनरी थी मैं डरती थी कि उसके पास फिर से वापस चला जाएगा इसी वज़े से उसके साथ ही में 30 साल रही यही चीज में मेरी बेटी के साथ नहीं होने दूँगी उसे सलीमा के साथ कुछ भी रिलेशनशिप नहीं रखने के लिए वान करती है जौन इस बात को सिरेसली लेता नहीं वो अब सलीमा और अपने बेटी के साथ टाइम स्पैंट करने लग गया था यह पात जब बोलन साई को पता चली तो बहुत ही जेलस हो जाता है एक रात उसे मारने के लिए उसके घर पर भोश गया जौन की निन खुल गई थी तो बच जाता है अब यह इंसिडन बहुत ही सिरियस है हिन्री कहता है अब हमें बोलन साय को मारना पड़ेगा सलीमा तुम्हारी पास थी तुम्हें उसे जाने देना चाहिए था जौन कहता है कि अगर तुम्हारी ऐसे ही और कोई डॉटर होती तो क्या तुम उसे जाने देते हैं हिन्री ने कहा यही सही होता ये बोलते होए वो सलीमा को देख रहा था इसका मतलब है सलीमा हेंडरी की बेटी है हेंडरी अपनी वाइफ की वज़े से सलीमा को कभे भी अपना नहीं पाया अब नेकसिन में बुलंसाय को पकड़ कर ले आ जाता है हेंडरी के कहने पर हेंडरी के फोस में जौन को बोलंसाय को डेट की सजा दिनी पड़ी। वो अगली दिन बोलंसाय को हैंक करने वाले थे। पर बोलंसाय नहीं एक बाद जौन की जान बचाई थी। रात में जाकर उसे छुड़ा देता है। कहता है यहाँ से दूर भाग जाओ। रात में सलीमा भी उसे मिलने के लिए जौन कहता है अगर हमें एक साथ रहना है तो यहाँ से हमें भाग जाना पड़ेगा। इन्होंने भागने के लिए एक डेट डिसाइड की है। हेंडरी जौन पर इस बात से बहुत गुसा था। जौन को सबक सिखाने के लिए एजी सलीमा को नेविल के पास जाने के लिए के लिए कहती है एज उसकी स्लीपिंग डिक्शनरी। उसे ब्लैकमेल कर रही थी कि अगर सलीमा ने ऐसा नहीं किया तो उसे जेल में डाल देगी। अब आज रात ये दोनों भागने वाले थे पर इससे पहले ही शाम में सिसिल जौन से बात करती है। कहती कि मैं प्रेग्नन्ट हूँ। वो आज बहुत ही खुश थी और जौन बहुत ही ज़ादा कन्फ्यूस्ट हो गया कि अब उसे क्या करना चाहिए। रात में जब सलिमा और नेवल केले थे तो नेवल सलिमा को जबरदस्ति करने लग सलिमा ने नेवविल को बहुत मारा। पर ये सब बात सिसिल को पता चल गई ये लिटर वो पड़ती है उसे वो बात करती है उसने कहा कि मेरी मदर डरती थी इसी वज़े से वो हमेशा मेरे फादर के साथ रही वो दोनों कभी भी पूरी तरीके से खुश नहीं रह पाए मैं देख सकती हूँ कि मैं तुमारी फर्स चोईस नहीं तुम मुझे अभी भी उतनी प्रायोरिटी नहीं देते सलीमा हमेशा के लिए तुमारी फर्स लव है तुमें उसके पास ही जाना चाहिए मैं किसी ऐसे आदमी के साथ नहीं रहना चाहती जो पूरी तरीके से मुझसे पैयर नहीं करता सिजिल होफूल थी कि उसे भी और कोई मिल जाएगा वो जॉन को जाने देती है घर पर जो भी सब चल रहा था इस वज़े से वो लेट हो गया सलीमा को लगा कि आज रात भी जॉन नहीं आया वो बहुत ही हाट ब्रोकन हो गई जॉन उनकी जगा पर लेट भोचता है पर सलीमा को ढूण नहीं बाता जॉन का शेफ फ्रेंड जॉन के लिए सलीमा पर नज़र रख रहा था वो कहता है सलीमा अभी भी यही है सलीमा ने निविल को मार दिया तो उसके मर्डर के लिए हेंडरी सलीमा को ढूण रहा था वो उसे ढूण तो लेता है पर जाते जाते अपनी गन उसने सलीमा को दे दी उसकी बेटी है और कभी भी उसके लिए बुरा नहीं चाहता सलीमा भी उसे गले लगा लेती है उसे हमेशा से पता था पुलता है कि नेविल अभी भी जिन्दा है वो सिर्फ इंजोर हो गया था अब ऐसी बहुत ही गुसा थी तो उसने जाकर नेविल को और दी जाओ और सलीमा और जॉन को मार डालो जॉन ने हर जगा पर सलीमा को ढूंडा पर फाइनली उसे ढूंडी लेता है यह दोनों एक अधिवासी लोग वहावर भोश गये यह वही लोग हैं जिनको मरने से जॉन ने बचाया था उन्होंने नेविल को मार कर इन दोनों को बचा लिया सलीमा जॉन से कहती है अगर तुम मेरे साथ रहे तो तुम कभी भी वापस नहीं चापाऊगे तुम्हें यही इन जंगलों तो प्लीज इसे लाइक कर दीजएगा यह बहुत सारी मुविस लेकर रात रहते हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजए और बेल नोटिवेशन आइकोन दावने मत भूलिएगा हम फिर से मेलेंगे और एक निमुई के साथ तब ते के लिए थैंक्यू और का खैल रखिया